Tutorial BRAND चैनल में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे होंगे कि pet Exam 2023 सुल्तानपुर में पकड़ा गया मुन्ना भाई, कितने साल भर गैंग और क्या कोई परीक्षा उत्तर प्रदेश में साल्वर गैंग से खाली जाएगी? अरे भाई, कोई भी एग्जाम तो ऐसा हो जाए कि जिसमें साल्वर गैंग ना रहे। अभी इसके पहले मुख्य सेविका में पकड़े गए। तो चलिए फिलहाल क्या है अपडेट उसको देख लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों को भी शेयर करें। देखिए, ये सुल्तानपुर, उत्तर प्रदेश सुल्तानपुर की खबर है। जनपद में हो रही पीटी परीक्षा में राणा प्रताप महाविद्यालय में पकड़ा गया परीक्षार्थी, दूसरे की जगह दे रहा था युवक परीक्षा। जिला विद्यालय निरीक्षक रविशंकर ने की पुष्टि। चौकी इंचार्ज शारदेंदु द्विवेदी बोले, पकड़े गए परीक्षार्थी को ले जा रहे हैं नगर कोतवाली। शिक्षा विभाग द्वारा अभी नहीं दी गई तहरीर। मीन्स अभी शिक्षा विभाग द्वारा कोई तहरीर नहीं दी गई है, लेकिन ये खबर बहुत तेज़ी से वायरल हो रही है। आखिर में क्या कोई भी एग्जाम साल्वर गैंग से खाली जाएगा? क्या है उत्तर प्रदेश की शासन व्यवस्था? कैसे इतनी हिम्मत पड़ जाती है कि दूसरे की जगह लोग परीक्षा देते हैं। वो बेचारे परीक्षार्थी इतनी मेहनत करके साल साल लगातार घरों से कितनी दूरी पर रहकर कोचिंग करते, तैयारी करते हैं और ये उनके मंसूबे पर पानी फेरने आ जाते हैं। चलिए और देख लेते हैं। बिहार का सुल्तानपुर में जो पकड़ा गया भाई, वो ध्यान दीजिए, बिहार का मुन्ना भाई एमबीबीएस सुल्तानपुर में धराया। मीन्स कहने का मतलब है जो मुन्ना भाई पकड़ा गया एमबीबीएस, ये सुल्तानपुर में पकड़ा गया तो बिहार का है। क्या भाई बिहार वालों, अरे उत्तर प्रदेश को छोड़ दो, ऐसे कैसे आ जाते हो भाई? मुख्य सेविका में भी आप पहुंच गए और अब पेट को भी नहीं छोड़ रहे हो। पेट परीक्षा में दूसरे परीक्षार्थी के स्थान पर परीक्षा देते हुए केंद्र व्यवस्थापक ने दबोचा। चेहरे और बायोमेट्रिक मिलान में अंतर पाने पर पकड़ा गया मुन्ना भाई। कोतवाली पुलिस आरोपी को पकड़कर कर रही पूछताछ। बड़े रैकेट का हो सकता है खुलासा। केंद्र व्यवस्थापक ने विधिक कार्रवाई के लिए दी तहरीर। जौनपुर के रहने वाले अनुराग सोनकर के स्थान पर बिहार का प्रदीप दे रहा था परीक्षा। कोतवाली नगर के राणा प्रताप डिग्री कॉलेज का मामला।
चलिए देख लेते हैं कहाँ कहाँ यहाँ के सेंटर बने हुए थे भाई सुल्तानपुर में, ये भी अपडेट है मेरे पास। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा आज से सभी 16 परीक्षा केंद्रों पर तैयारियां पूरी। दो दिनों में इकतीस हजार आठ सौ बहत्तर अभ्यर्थी देंगे परीक्षा। मीन सुल्तानपुर जनपद में जो है इकतीस हजार आठ सौ बहत्तर अभ्यर्थियों को परीक्षा दो दिनों में देना है और 16 परीक्षा केंद्र हैं। आज का वाकया ये पहले दिन ही घटित हो गया, मीन्स 28 अक्टूबर को ही एक मुन्ना भाई पकड़ा गया। अब पूरे प्रदेश की क्या खबर है वो भी सामने आ जाएगी। जिले के 16 केंद्रों पर प्रारंभिक अर्हता परीक्षा शनिवार सुबह 10 बजे से शुरू होगी, मीन्स शुरू हुई, ये न्यूज है। परीक्षा शनिवार रविवार को दो पालियों में इकतीस हजार आठ सौ बहत्तर अभ्यर्थी इसमें सम्मिलित हो रहे हैं। परीक्षा की सभी तैयारियां बाकायदा इस जनपद में पूरी कर ली गई थी। सभी परीक्षा केंद्रों पर स्टेटिक मजिस्ट्रेट की भी तैनाती उपलब्ध रही। शनिवार से शुरू हो रहे पेट को लेकर प्रशासन ने नकल विहीन परीक्षा कराने के लिए कमर कस ली है। परीक्षा केंद्रों के निरीक्षण के लिए जोनल मजिस्ट्रेटों को लगाया गया है। अभ्यर्थी परीक्षा केंद्रों पर साढ़े नौ बजे तक प्रवेश कर सकेंगे। तीन चरणों में इनकी चेकिंग की जाएगी। सबसे पहले परीक्षा केंद्र के बाहर गहन तलाशी, उसके बाद परीक्षा कक्ष के बाहर प्रवेश पत्रों की जांच, आखिर में परीक्षा कक्ष में अभ्यर्थियों का बायोमेट्रिक सत्यापन। और जो मुन्ना भाई पकड़ा गया वो बायोमेट्रिक सत्यापन में ही पकड़ा गया। तो सोचिए, ये है खबर, ये है पेट। ये देखिए अध्यापक बेचारे क्या करें। सुल्तानपुर के केश कुमार नहीं, केश कुमारी विद्यालय में डेस्क स्लिप चस्पा करती शिक्षिका। शुक्रवार से ही केंद्र व्यवस्थापकों ने बड़ी मेहनत की। केंद्र अध्यक्ष बीईओ जोनल मजिस्ट्रेट की बैठक प्रत्येक परीक्षा केंद्र पर हुई। इसमें परीक्षा को निकिल नकल विहीन व शांतिपूर्ण ढंग से कराने को लेकर रणनीति बनाई गई। अपर जिलाधिकारी प्रशासन पंकज सिंह ने बताया कि शनिवार सुबह मजिस्ट्रेट कोषागार से परीक्षा केंद्रों पर प्रश्न पत्र ले जाएंगे और प्रश्न पत्र एजेंसी की ओर से कोषागार में उपलब्ध करा दिए गए हैं। ये सारी बात है। और एक भाई पेट के छात्रों के लिए सुविधा जो सुल्तानपुर के हों और यूट्यूब देख ले देख रहे हों तो उनके लिए बता दें कि यहाँ से मिलेंगी बसें। परिवहन विभाग ने पीईटी के अभ्यर्थियों के लिए शहर के बाहर जैसे पयागीपुर, गोलाघाट, करौदिया व अमहट में अस्थायी बस स्टैंड बनाया है। सरकारी और प्राइवेट 140 बसें अभ्यर्थियों के लिए अस्थायी बस स्टैंड से चलेंगी। शहर में आवागमन को सुचारू करने के लिए परीक्षा केंद्रों पर रूट चार्ट लगा दिया गया है। शहर के व्यस्त परीक्षा केंद्रों के बाहर अलग से निःशुल्क गाड़ी पार्किंग की व्यवस्था की गई है। एआरटीओ नंद कुमार ने बताया कि रूट चार्ट के मुताबिक ही अभ्यर्थी परीक्षा केंद्रों पर पहुंचेंगे। तो देखिए, सुविधा इतनी दी गई है। सेंटर देख लीजिए कौन कौन से सेंटर सुल्तानपुर में बने थे। शहर के GIC, Kesh Kumari GGIC, MGS inter college, Rana Pratap PG college, Ganpat Sahay PG college Prayagipur, Salim higher secondary school Khairabad, Kenai PSS block A main campus, block B faculty of law, block C management building Maharana Pratap inter college Uttari, Stamford school Mahuariya, GIC Maharajganj में परीक्षा होगी। मीन्स इतने सेंटर थे। इसके साथ ही Janjeera Das Shambhunath Singh inter college Narharpur, Ramrati inter college Dwarikaganj, Ram Pratap inter college Pratapganj Bhada को भी पेट का परीक्षा केंद्र बनाया गया। हालांकि परीक्षा केंद्र सभी परीक्षा केंद्रों से तो कोई सूचना नहीं इनसे मिली, लेकिन Maharana Pratap inter college, Maharana Pratap degree college से सूचना मिली, जो कि कोतवाली नगर क्षेत्र में ही आता है। चलिए, एक सूचना जरूरी भाई सभी परीक्षार्थियों के लिए जो अभी कल के अभ्यर्थी हों उनके लिए है कि परीक्षार्थी किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक उपकरण लेकर परीक्षा केंद्र पर नहीं जा सकेंगे। परीक्षा के दौरान calculator, mobile phone, Bluetooth device, digital watch, gold ring, blade, whitener व पेंसिल प्रतिबंधित है। जिला नोडल अधिकारी एसडीएम प्रशासन पंकज सिंह ने बताया कि अगर कोई परीक्षार्थी इन उपकरणों का प्रयोग करते पाया जाएगा तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। तो ये सारी व्यवस्थाओं के होते हुए भी इनको डर नहीं लगती बिहार के मुन्ना भाई एमबीबीएसओ को। तो कितने और पकड़े जाएंगे वो तो सामने आएगा। फिलहाल ये रही उत्तर प्रदेश सुल्तानपुर की बहुत बड़ी न्यूज़। तो और कोई अपडेट मिलती है तो तुरंत आप तक पहुंचेगी। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें। Okay, thank you.